दोस्तों, आज की इस video में हम जानने वाले हैं कि अगर आपका पैन कार्ड खो गया है अथवा आपका पैन कार्ड पुराना हो चुका है तो आप नया कैसे ऑनलाइन ही ऑर्डर कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको पचास रुपये का ऑनलाइन पेमेंट करना होता है। उसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस से 10 से 15 दिन में आपका physical pan card आपके घर पर प्राप्त हो जाता है। उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले किसी भी क्रोम ब्राउजर पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ सर्च कर लेना है यूटीआई पैन कार्ड। दोस्तों आप जैसे ही यूटीआई पैन कार्ड सर्च कर लेंगे, अगला डैशबोर्ड कुछ इस तरीके का ओपन हो जाएगा। जो आपको सबसे पहली वेबसाइट दिख रही है दोस्तों, आपको इस पर क्लिक कर देना है, जो कि पैन कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर और नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा, लेफ्ट साइड में देख सकते हैं reprint pan card का ऑप्शन। आपको इस पर क्लिक टू रिप्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों आप जैसे reprint pan card के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर से एक नया विंडोज पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको और नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद लेफ्ट साइड में आपको reprint pan card का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर फिर से क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे ही फिर से रिप्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर से एक नया डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसको वेट कर लेते हैं जब तक ये पेज ओपन होता है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास सिर्फ पैन कार्ड नंबर है और आधार कार्ड नंबर भी इसमें चाहिए होता है, तो मैं यहाँ से सबसे ऊपर आपको पैन कार्ड नंबर टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ से पैन कार्ड नंबर को टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे अपना आधार नंबर टाइप कर लेना है। तो मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। उसके नीचे आपको दोस्तों यहाँ पे ईयर और मंथ टाइप करना है अपने डेट ऑफ बर्थ का। तो सबसे पहले यहाँ पे मंथ टाइप कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे अगर आठ छः दो हज़ार दो है तो आपको यहाँ पे छः दो हज़ार दो टाइप कर लेना है। उसके नीचे दोस्तों आपको G S T I N number पूछेगा, इसको आप ब्लैंक ही छोड़ देंगे। उसके बाद नीचे आप जैसा यहाँ पे सेम कैप्चा दिख रहा है वैसे ही सेम कैप्चा को टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका डिटेल्स प्रोवाइड हो जाएगी, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर कौन सा जुड़ा था और ईमेल आईडी यहाँ पे आपको शो करने लगेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ओके का ऑप्शन आ गया, आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद सबसे ऊपर यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर देख सकते हैं। उसके नीचे आप यहाँ पे शुरू का दो अंक और लास्ट का दो अंक अपना मोबाइल नंबर भी देख सकते हैं। उसके बाद ईमेल आईडी स्टार्टिंग का तीन अंक और लास्ट का तीन अंक आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद at the rate Gmail dot com. दोस्तों आपके पास या फिर मोबाइल नंबर ये होना अनिवार्य है या फिर ईमेल आईडी, आपको किसी एक में से एक चालू होना अनिवार्य होता है, क्योंकि इस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी से ही आप यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों हमारा मोबाइल फ़ोन मेरे पास है और मेरा मोबाइल फ़ोन भी चालू है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे जैसा सेम कैप्चा दिख रहा है वैसे ही सेम कैप्चा को टाइप करने। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऊपर अपना डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि अपना एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस है यहाँ पे आपका शो करने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे मोड ऑफ ओटीपी।
आप दोनों में ओटीपी सेंड करना चाहते हैं या फिर सिर्फ मोबाइल नंबर पे। तो मैं यहाँ पे सिर्फ मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड करना चाहता हूँ, इसलिए ओनली एसएमएस के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप नीचे जैसे ही गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल फ़ोन पे एक ओटीपी जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपके फ़ोन पे एक छः अंक का ओटीपी गया होगा, उसको यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे पेमेंट का पेज ओपन हो जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे पचास रुपये का ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लीजिएगा। उसके नीचे आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भी टाइप कर लेना है। उसके बाद बिल डेस्क के बीच में यहाँ पे गोले के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके नीचे कंफर्म पेमेंट का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर यहाँ पे आप एटीएम कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो दूसरा ऑप्शन है। अगर आप क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पहला ही ऑप्शन है। अगर आप इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं तो उससे भी पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना एटीएम कार्ड से पेमेंट करना चाहता हूँ, इसलिए डेबिट कार्ड के ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर अपना कार्ड नंबर टाइप करके नीचे अपना एक्सपायरी डेट और ईयर टाइप करके दाहिने तरफ अपना सीवीवी टाइप कर लेता हूँ। उसके नीचे यहाँ पे अपना नाम टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों आप जैसे यहाँ पे मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके फ़ोन पे एक छह अंक का ओटीपी चला जाएगा आपको पचास रुपये का पेमेंट करने के लिए। ओटीपी टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बैक और स्पेस कुछ भी नहीं दबाना है, ऑटोमेटिक यहाँ पे रिडायरेक्ट होके आपका रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पे डाउनलोड रिसिप्ट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे जो भी पचास रुपये का अभी हमने पेमेंट किया है उसका रसीद यहाँ पे आपको डाउनलोड हो जाएगा। ये दोस्तों आपका पैन कार्ड पोस्ट ऑफिस द्वारा 10 से 15 दिन में आपके घर तक पहुंचाया जाता है और आपको फ़ोन भी आएगा जब भी आपके घर पर पोस्ट ऑफिस आ जाएगा पोस्ट के द्वारा, तो आप वहां से डायरेक्ट कांटेक्ट करके अपना पैन कार्ड खुद ही ले भी सकते हैं। तो दोस्तों video में बस इतना ही। अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा और सपोर्ट करने के लिए भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और आपके मन में कोई भी पैन कार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन है तो हमें कमेंट करके भी ज़रूर पूछिएगा। Thank you much दोस्तों।